नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती प्रीवियस ईयर जितने भी अलग अलग पेपर के क्वेश्चन हो चुके हैं उनकी प्रैक्टिस हम कर रहे हैं। इससे पहले हमने जो बिहार के जीके के प्रश्न हैं 500 क्वेश्चन, 500 लगभग 525 क्वेश्चन कराए दो पार्ट में। पिछला वाला जिसमें 275 क्वेश्चन देखे थे, साइड में बटन में वीडियो मिल जाएगा और प्लेलिस्ट में जाएंगे तो बाकी वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे। आज हम मैथ और रीजनिंग दोनों के मिक्स क्वेश्चन देखेंगे और सब प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन आ चुके हैं वो देखेंगे। लगभग 100 क्वेश्चन देखने का हम प्रयास करेंगे। बाकी टोटल जो प्रश्नों की संख्या है ज़्यादा है तो यानी इसके और आगे भी पार्ट आएंगे जिसमें हम बाकी के आगे भी प्रश्न धीरे धीरे करके जो है वो देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें मैथ और रीजनिंग दोनों मिक्स होंगे। सबसे पहला प्रश्न रीजनिंग का ये है कि डायरी के अक्षरों से कितने शब्द बनाए जा सकते हैं चाहे उनके अर्थ कोई भी हों। इस तरीके का कभी भी क्वेश्चन आता है सबसे पहले आपको देखना होता है कि जैसे ये शब्द लिखा है इसमें कितने अक्षर हैं, तो 1 2 3 4 5, 5 अक्षर हैं, यानी 5 फैक्टोरियल आपका आंसर हो जाएगा। 5 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है? 5 फैक्टोरियल का मतलब होता है कि उतने से ही घटते हुए क्रम में गुणा कर दीजिए, यानी 5 फैक्टोरियल मतलब 5 गुणे 4 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 1। अगर ये 4 फैक्टोरियल होता तो 4 से स्टार्ट करते हैं, 4 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 1 इस तरीके से, तो आपका 5 गुणे 4 गुणे 3 गुणे 2 120 आएगा आंसर। तो इस प्रकार से, और ऑप्शन में 120 दिया भी नहीं और आंसर यहाँ पर सी दिया गया। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा ऑप्शन। आंसर आपका क्या होगा, 120 होगा। और यहाँ पर देखिए डायरी में अक्षरों की संख्या 5 होनी चाहिए, यहाँ 8 लिखी हुई है, मतलब यहाँ भारी मिस्टेक पहले क्वेश्चन में की गई है, तो यहाँ पर आपका 5 जो है होना चाहिए था, आंसर 120 जो है वो हो जाएगा। अच्छा, फैक्टोरियल क्यों लगाते हैं? कहने का मतलब ये होता है कि जो पहला स्थान होता है वो 5 प्रकार से भरा जा सकता है, दूसरा स्थान जो बाकी रह जाएंगे 4 अक्षर उनमें से किसी एक से भरा जा सकता है। तो इसी प्रकार से 3 फिर 2 फिर इस तरीके से आपका घटता हुआ क्रम जो है आपको देखने को मिलता है। अगला है लुप्त संख्या यहाँ पर बतानी है। यहाँ पर लुप्त संख्या में क्या बनेगा, तो 44 माइनस सैंतीस गुणे सात, चौवालीस ये है, सैंतीस ये है और यहाँ पर 49 लाना है आपको, तो 44 में से 37 घटाएंगे तो आपका कितना बचेगा, इसको अगर इससे घटाएंगे तो कितना बचेगा, 7 बचेगा। और इस 7 को 49 बनाना है तो यानी 7 से गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 49 आ जाएगा। सेम यही चीज आपको बाकी सभी में भी करनी है। तो आंसर में यहाँ जो पूछा गया था 58 और 53 डिफरेंस निकाल लेंगे तो 58 53 में डिफरेंस 5 का है, इसको भी इसी प्रकार 7 से गुणा कर देंगे तो जो सेंटर वाली वैल्यू है वो 35 आ जाएगी। इसी प्रकार 52 और 41 का भी निकाल लेंगे तो 52 और 41 में अगर देखेंगे तो 11 का डिफरेंस है, इसको भी 7 से गुणा करेंगे तो 77 आंसर आपका आ जाएगा। और यहाँ पर आंसर 77 सी ऑप्शन में जो है वो दे रखा है।
अगला है, दी गई श्रृंखला में समान पैटर्न का अनुसरण करते हुए लुप्त संख्या आपको बतानी है। पंद्रह, बीस, बत्तीस, बासठ, एक सौ अट्ठारह, दो सौ अड़तालीस। चाहें तो आप वीडियो को रोक करके खुद से भी दिमाग लगा सकते हैं कि क्या वहाँ पर जो है वो सीरीज लगाई गई है। तो पाँच, पंद्रह से बीस में आप देखिए कितने का डिफरेंस है, पाँच का डिफरेंस है। बीस से बत्तीस में देखिए बारह का डिफरेंस, बत्तीस बासठ तीस का, छप्पन, एक सौ तीस और एक सौ अस्सी आ गए। तो ये जो पाँच का डिफरेंस आया है ये क्या है, ये दो का स्क्वायर प्लस वन है। बारह जो है ये तीन का स्क्वायर प्लस तीन है, यानी स्क्वायर दो का, तीन का, पाँच का, सात का, ग्यारह का सब अभाज्य संख्या है। इसी प्रकार जो जोड़ा गया है वहाँ भी एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तो इस तरीके से पैटर्न होगा। इस प्रकार से एक सौ अस्सी जोड़ने पर चार सौ अट्ठाईस आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो ये डबल पैटर्न काम करेगा। ये क्वेश्चन देखिए प्री 2022 में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन आपका है कि किसी कूट भाषा में यदि फास्टर को ये लिखा जाता है, मॉन्क को ये लिखा जाता है, तो गाइड को इस भाषा में कैसे लिखेंगे? अब फास्टर को ये लिखा जा रहा है, कैसे लिखा जा रहा है, इस चीज को समझिए। तो फास्टर में जो एफ है उसके विपरीत वर्णमाला क्रमांक की अगर बात करें तो उसमें एक जोड़ देना है। देखिए एफ की प्लेस वैल्यू क्या होती है, एफ की प्लेस वैल्यू होती है छः, A B C D E F, ठीक। अब एफ का अपोजिट क्या होता है, छः का अपोजिट होता है इक्कीस। आप कहेंगे ठीक है, क्योंकि इक्कीस और छः जोड़ देंगे सत्ताईस आ जाएगा, ठीक। अब जितनी भी प्लेस वैल्यू का अपोजिट है उसमें सीधे आपको एक जोड़ देना है तो बाईस आ जाएगा। अब वही यहाँ पर एफ के लिए बाईस जो है वो लिखा गया है। सेम इसी प्रकार ए के चेक कर लीजिए, ए की प्लेस वैल्यू होती है एक और एक का अपोजिट आपका क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको वर्णमाला का जो क्रमांक है वही लिखना करके एक जोड़ना है। पहले वाले में देखिए विपरीत जोड़ना था और विपरीत इक्कीस वैल्यू थी और उसमें एक जोड़ना था तो बाईस आ गया था। सेकंड वाले में क्या करना है, जो वर्णमाला क्रमांक ए कौन से नंबर पे आता है, एक नंबर पे आता है, तो उसमें भी एक जोड़ देंगे तो आपका दो आ जाएगा, यानी बाईस के बाद आपका क्या आ गया, यहाँ पर दो आ गया। उसके बाद तीसरे नंबर पर देखेंगे तो एस के लिए विपरीत वर्णमाला क्रमांक फिर से आपका हो जाएगा। एस जो होता है वो कौन से नंबर पर आता है, यहाँ पर देखिए फिर से थोड़ी सी मिसप्रिंटिंग दे रखी है, यहाँ पर अस्सी लिखा हुआ है या आठ होना चाहिए था, ये जो है वो आठ लिखा है क्योंकि एस की प्लेस वैल्यू उन्नीस होती है और अपोजिट होता है एस का एच जो आठवें नंबर पे आता है, यानी कि एस का विपरीत वर्णमाला क्रमांक क्या है आठ और उसमें एक जोड़ेंगे तो नौ आना चाहिए, नब्बे लिखा हुआ है, देखें ऊपर यहाँ पर देखिए तो नौ लिखा हुआ है, देखिए है एक जीरो एक्स्ट्रा लगा दिया इन्होंने, पता नहीं कैसे बुक छापी है, तो ये नौ, नौ हो जाएगा, आठ और एक नौ। इसी प्रकार वर्णमाला क्रमांक में एक, इसी प्रकार आगे भी कर लेंगे, समझ गए ना। एक में आपको उसी की प्लेस वैल्यू का अपोजिट में एक जोड़ना है और एक में उसी का ही जो प्लेस वैल्यू उसमें सीधे एक जोड़ना है। अब जो पूछा गया है वो हम निकालते हैं, गाइड का पूछा गया है तो गाइड का अगर देखेंगे तो जी की जो अपोजिट की अगर बात करें तो A B C D E F G, तो जी सातवें नंबर पे आता है और सात का अपोजिट क्या होगा, जी टी रोड, टी होता है और टी की प्लेस वैल्यू होती है बीस, तो इसलिए जी का जो अपोजिट है वो बीस आ जाएगा, ठीक, और उसमें एक जोड़ देंगे इक्कीस आ जाएगा। इसी प्रकार यू के लिए तो जो उसकी प्लेस वैल्यू है वही रहेगी, तो यू आता है आपका इक्कीस नंबर पे, इक्कीस लिखा है, एक जोड़ देंगे बाईस आ जाएगा। इक्कीस बाईस देखिए क्या किसी ऑप्शन में है, इक्कीस बाईस देखिए बी ऑप्शन में है, बी आंसर हो जाएगा। आगे आपको चेक करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी, बस तरीका आपको समझ में आना चाहिए कि क्या वहां पर लगाया गया है। अगला कह रहा है कि एक आयत का क्षेत्रफल तीस वर्ग सेंटीमीटर और परिमाप छब्बीस सेंटीमीटर है, भुजाएं इसकी क्या होंगी। तो आयत की भुजाएं ए और बी यहाँ पर मान लीजिए, क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होता ही आपका, ए बी लगा देंगे। आयत का परिमाप का फॉर्मूला होता है दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई, ये हमारा हो जाएगा। अब ए बी की वैल्यू यहाँ पर प्रश्न में दे रखी है कि क्षेत्रफल तीस के बराबर है, तो ए बी की वैल्यू तीस रख दी। ए की वैल्यू निकालेंगे तीस बटे बी हो जाएगा, एक समीकरण मान लीजिए, और दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई जो आपका परिमाप है वो भी प्रश्न में छब्बीस दे रखा है, तो वो आप छब्बीस इसके बराबर रख लीजिए। यहाँ से ए प्लस बी की वैल्यू निकल आएगी तेरह के बराबर। यहाँ से देखिए ए की वैल्यू निकल करके आई और यहाँ से ए प्लस बी की वैल्यू निकल करके आई, तो ए वाली वैल्यू अगर इसमें आप रख दें तो बी की वैल्यू निकल आएगी। तो वही किया गया समीकरण एक से ए का मान समीकरण दो में रखने पर, तो यहाँ पर मान रख देंगे तो आपका बी की वैल्यू आपकी दस और दस या तीन करके निकल के आ जाएगी। अब बी की बराबर वैल्यू दस के है तो ए की तीन, या अगर हम बी को तीन लेंगे तो ए की दस, यही दो कंडीशन बनेंगी क्योंकि बी की यहाँ से दो वैल्यू निकल के आएगी क्योंकि ये द्विघात समीकरण है। आयत की भुजाएं दस या तीन सेंटीमीटर हो जाएंगी, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। बस आपको कुछ नहीं करना था, एक से वैल्यू निकाल करके दूसरे में रखना था। अगला देखते हैं, एक दुकानदार किसी वस्तु पर दस प्रतिशत की छूट देता है, उसका अंकित मूल्य चार सौ रुपये है। यदि वो दस परसेंट जी एस टी भी लगाता है तो उस वस्तु का अंतिम मूल्य क्या होगा। तो यहाँ पर अंकित मूल्य चार सौ रुपये दिया गया है, लिखा है ना उसका अंकित मूल्य चार सौ है, और वो कह रहा है दस परसेंट जी एस टी भी लगाता है, तो इसी में से ही आप चार सौ का नब्बे परसेंट सीधे सीधे निकाल लीजिए। कितना निकल लेगा, दस परसेंट। अच्छा पहले छूट भी तो दी गई है, यहाँ पर लिखा है ना कि दस परसेंट की छूट भी देता है, तो दस परसेंट छूट जो देता है वो अगर इस चार सौ में से घटा दें तो चार सौ का दस परसेंट चालीस होगा, चार सौ में से दस घटाएंगे तो तीन सौ साठ आ जाएगा, वही यहाँ नब्बे परसेंट निकाल के बताया गया। तो दस परसेंट छूट के बाद वो कितने का हो जाएगा, तीन सौ साठ का। अब उसमें दस परसेंट जी एस टी फिर लगाई गई है, यानी अब इसी तीन सौ साठ का दस परसेंट निकाल के इसमें वापस से जोड़ दीजिए, तो वही तीन सौ साठ का एक सौ दस परसेंट निकाला गया, थ्री नाइन्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। समझ गए, पहले आपको दस परसेंट छूट दी गई तो चार सौ में दस परसेंट घटा दिया गया तो तीन सौ साठ प्राप्त हो गया, फिर दस परसेंट जी एस टी लगाई गई तो इसी तीन सौ साठ का दस परसेंट लगा के जोड़ दिया गया। अगला कह रहा है तार्किक क्रम बताइए, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, सांसद, इस प्रकार से दे रखा है। आंसर की बात करते हैं तो सही जो क्रम होगा सबसे पहले राष्ट्रपति, फिर हो जाएगा उपराष्ट्रपति, फिर हो जाएगा प्रधानमंत्री, फिर हो जाएगा अध्यक्ष और फिर हो जाएगा आपका सांसद।
ये आपका जो है उनके पद के अनुसार उच्च पद से निम्न पद की ओर जो है क्रम है। रेशम अपनी संपत्ति का एक तिहाई एक धर्मार्थ संगठन को देती है और बची हुई संपत्ति को अपने तीन बच्चों में बराबर बांट देती है। तो प्रत्येक बच्चे को मिलने वाली संपत्ति का भाग क्या होगा? तो सबसे पहले क्या कह रहे हैं, अपनी संपत्ति का एक चौथाई एक धर्मार्थ संगठन को दे देती है। अगर उसकी संपत्ति एक्स है तो उसका एक चौथाई दे देगी तो एक्स बाई फोर इकाई जो है उसके पास संपत्ति हो जाएगी। नहीं, बात यह है कि उसकी संपत्ति एक्स है और उसका एक चौथाई हिस्सा पहले निकालेंगे ना तो एक चौथाई हिस्सा एक्स बाई फोर हो जाएगा, फिर एक्स में से एक्स बाई फोर घटाएंगे तो बची हुई संपत्ति यहाँ से थ्री एक्स बाई फोर निकल करके आएगी। ये जो इन्होंने धर्मार्थ कार्य में एक चौथाई दे दी, फिर बची हुई संपत्ति को वो अपने तीन बच्चों में बांट देती है, ठीक, और प्रत्येक बच्चे को मिलने वाली संपत्ति पूछी गई है। तो ये थ्री एक्स बाई फोर है, इसको वो तीन भागों में बांटती है। थ्री एक्स बाई फोर को तीन भागों में बांटने के लिए वो तीन से डिवाइड कर देगा, तो बचेगा क्या, ये तीन ऊपर चला जाएगा, ऊपर नहीं चार के गुणा में आ जाएगा, क्योंकि तीन के बटे में अगर आप एक रख के देखेंगे तो यहाँ चार के गुणा में आ जाएगा, इस तीन से ये वाला तीन कट जाएगा तो केवल एक्स बाई फोर बचेगा, यानी एक चौथाई बचेगा, यानी जो संपत्ति आपकी बांटी गई बच्चों को वो एक चौथाई आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा कथन कह रहा है यहाँ पर गलत है, कौन सा कथन गलत है, तो आंसर की बात करते हैं। प्रत्येक समचतुर्भुज एक समांतर चतुर्भुज होता है, ये आपका गलत है। सही क्या क्या है वो लिखा है कि प्रत्येक वर्ग एक समचतुर्भुज होता है क्योंकि वर्ग और समानांतर चतुर्भुज की चारों भुजाओं की लंबाई बराबर होती है। प्रत्येक वर्ग एक आयत भी होता है क्योंकि इसका प्रत्येक आंतरिक कोण आयत की भांति नब्बे डिग्री का होता है। प्रत्येक समचतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं समानांतर होती हैं, इसलिए प्रत्येक समचतुर्भुज एक समानांतर चतुर्भुज होता है। तो बाकी तो तीनों कथन सही हैं, सी वाला यहाँ पर प्रश्न में असत्य पूछा गया था इसलिए ये जो है वो गलत हो जाएगा। अगला देखते हैं कि कुछ सदस्यों के एक परिवार में बी कहता है कि आर मेरी बहन ए की पुत्री है। तो ये जो आंसर है इसको हम इसी क्वेश्चन के बगल में लगा देते हैं ताकि आप साथ-साथ में इसको देखते भी जाएं। तो जो यहाँ लिखा है वो इस चित्र में आप देखते जाइएगा कि कुछ सदस्यों के एक परिवार में बी कहता है कि आर मेरी बहन ए की पुत्री है। अब यहाँ देखिए आर जो है ये है और ए की पुत्री है, तो ए ऊपर हमने कर दिया, पुत्री के लिए एरो बनाकर नीचे कर दिया, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि जो टी की इकलौती पुत्री हैं, ए जो है वो टी की इकलौती पुत्री हैं, तो ऊपर से टी रख दिया इनको, इकलौती पुत्री नीचे बना दिया। एक्स टी और जेड की संतान है, तो एक्स आपका ये है और जो कि टी और जेड की संतान है, तो ये दोनों आपस में पति पत्नी हो गए, तभी एक्स इनकी संतान होगी। आगे लिखा है कि जो एच की दादी या नानी है, अब यहाँ पर जो एच है उनसे दो जनरेशन ऊपर होगा तभी वो दादी या नानी होगी। तो एच को हम थर्ड, नीचे थर्ड जनरेशन में रखेंगे, ऊपर एक जनरेशन होगी और उसके ऊपर ये हो जाएंगी इनकी दादी या नानी। तो इस चक्कर में ये पुत्र हैं और उनकी और ऊपर पुत्र पुत्री का संबंध दर्शाएगा। तो ये दादी नानी। के एम की माँ है, के जो है वो एम की माँ है, तो ऊपर एरो बना हुआ है। और जो एच की इकलौती बहन है तो एच की इकलौती बहन एम को लेकर बात की गई है। एक्स अविवाहित हैं तो एक्स ये अलग से इसीलिए बना हुआ है। एस ए की जीवन साथी हैं, एस जो है और ये ए, ये पत्नी है तभी इनकी जीवन साथी लिखा हुआ है। तो के का एस से क्या संबंध है, के ये हैं, एस ये हैं, क्या लगेंगे? तो आंसर यहाँ पर आपका बहनोई या देवर या साला की पत्नी आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला। इसीलिए हमने साइड में पिक्चर लगा दिया ताकि आप साइड बाय साइड देखते भी चलें चित्र को और खुद से भी देखते चलें कि किस प्रकार से रिलेशन यहाँ पर बन रहा है। अगला देखते हैं, और 2022 का ही क्वेश्चन है, मतलब ऐसा भी नहीं बहुत पुराना है। अगला कह रहा है 140 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर घंटा की चाल से जा रही है और एक कुत्ता उसी दिशा में रेलगाड़ी के समानांतर 18 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से दौड़ रहा है, तो रेलगाड़ी कुत्ते को पार कर लेगी। तो लंबाई रेलगाड़ी के 140 मीटर दे रखी है आपको प्रश्न में, ठीक है। रेलगाड़ी की चाल भी 60 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है, ठीक है। कुत्ते की चाल भी 18 किलोमीटर प्रति घंटा दे रखी है, ठीक है। अब रेलगाड़ी द्वारा कुत्ते को पार करने में लगा समय, तो आपका चाल बराबर या समय पूछा गया ना, तो समय बराबर दूरी बटे चाल हो जाएगा। अब दोनों के लिए लगाएंगे दूरी, देखिए रेलगाड़ी की जब बात थी तो 140 है और जो रेलगाड़ी की चाल और कुत्ते की चाल का डिफरेंस है वो आपका 60 और 18 का, वो आप यहाँ पर घटा के निकालेंगे तो वो निकल के आएगा 42। अब ये जो 42 वैल्यू दे रखी है ये किलोमीटर प्रति घंटा में है और ऊपर वाली वैल्यू देखिए तो मीटर में है, तो आपको क्या करना पड़ेगा एक ही में चेंज करने के लिए सीधे सीधे आप पाँच बटे अट्ठारह से गुणा कर दीजिए, एक हज़ार बटे छत्तीस से भी कर सकते हैं, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा कीजिए, इसको काट के वही आएगा, तो मीटर पर सेकंड में वैल्यू आपकी चेंज हो जाएगी। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो 12 सेकंड आपका आंसर यहाँ से आ जाएगा। तो मेन आपको क्या यहाँ पर समझने वाला था, मेन आपका यहाँ पर यही समझने वाला था कि आपको दोनों की चाल का डिफरेंस निकाल लेना है, वो उस चाल से आपको ये पता चल जाएगा कि कितना वो दूरी जो है कवर करने में समय जो है वो लेगा। सेम चीज यही क्वेश्चन आता है एक चोर पुलिस वाला कि चोर आके दौड़ रहा है और पुलिस उससे ज़्यादा तेज दौड़ रही तो उसको कितनी देर में पकड़ लेगी, तो उसमें भी सेम आपको यही प्रोसीजर जो है वो करना होता है। एक घड़ी सुबह ठीक छः बजे सेट की जाती है, ये घड़ी 24 घंटे में 10 मिनट आगे बढ़ जाती है। अब दूसरे दिन ये घड़ी, मुझे लग रहा है एक एक क्वेश्चन में इतना समय लगेगा तो 50 क्वेश्चन कराने में बहुत समय लग जाएगा। देखते हैं अगर 50 क्वेश्चन में ज़्यादा समय लग गया तो 50 क्वेश्चन पे एंड कर देंगे।
सुबह ठीक बजे घड़ी सेट की जाती है, वो ये घड़ी 24 घंटे में 10 मिनट आगे बढ़ जाती है। जब दूसरे दिन ये घड़ी 11 बजे पूर्वाह्न इंगित करती है और सही समय आपका क्या होगा वो यहाँ पूछा गया है। तो घड़ी 24 घंटे में कितना बढ़ रही है, 10 मिनट आगे बढ़ रही है। 6 बजे से अगले दिन 11 बजे सुबह की टाइम की बात की गई है, तो 29 घंटे में वो कितना बढ़ेगी, क्योंकि यहाँ पर बात की गई है ना कि 6 बजे वो सेट की जाती है, बाद में ये देखा जाता है 11 बजे उसका टाइम, तो आपको ये देखना है कि वो कितना बढ़ रही है। तो इस 29 घंटे में 10 मिनट बढ़ने के अकॉर्डिंग 24 घंटे से डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आपकी लगभग 12 मिनट निकल के आ जाएगी। तो ये वो वैल्यू निकल करके आएगी जितना टाइम एक्स्ट्रा बढ़ा था। पूछा यही गया था तो सही समय क्या होगा, तो सही समय कैसे निकालेंगे, आपका जितना ये टाइम एक्स्ट्रा बढ़ रहा है अगर यही आप 11 बजे में घटा दें तो जितना समय होगा वो आपका एक्चुअल टाइम निकल आएगा। तो 12 मिनट अगर घटा देंगे 11 में तो दस बज के अड़तालीस मिनट समय हो जाएगा। वही यहाँ पर पूछा गया था, दस बज के देखिए अड़तालीस मिनट आपका आंसर पूर्वाह्न का ही जो है वो आ जाएगा। ये वाला आपका ऑप्शन बी वाला सही हो जाएगा। पाँच और छः बजे के बीच किस समय घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ जो है वो होंगी, पाँच और छः बजे के बीच। तो यहाँ पर दोनों सुइयां पाँच बजकर सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह मिनट पर जो है वो एक साथ होंगी। सीधे सीधे आंसर सी वाला यहाँ पर आ जाएगा। और, और जो इसका फॉर्मूला होता है उससे आप इसे कर सकते हैं। जो थीटा निकालने का होता है ना कि कोई भी आपको समय दिया गया होता है और उसके बीच पूछा गया होता है कि कितना जो है आपका एंगल होगा, तो थीटा की वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है कि जो भी घंटे में वैल्यू दे रखी होती है उसको तीस से गुणा करते हैं और डिफरेंस निकालते हैं ग्यारह गुणे और मिनट में जो वैल्यू दे रखी है वो और बटे में आपका दो, इस तरीके से। या तो सीधे सीधे दो को आप इधर ही कर दीजिए, ग्यारह बटे दो एम कर दीजिए ताकि उसमें आपको कंफ्यूज ना हो। तो इसको हम साथ ही में कर देते हैं, ग्यारह बटे दो को जो है वो जितना भी मिनट दे रखा होता है उससे गुणा करते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, कह रहा है घड़ी की सुइयां दोनों एक साथ रहेंगी, यानी थीटा की जगह आप क्या रख दीजिए, जीरो डिग्री रख दीजिए, क्योंकि जीरो डिग्री पर ही आपका वो आपकी जो वैल्यू होगी वो एक ही सुइयां एक ही साथ होंगी। बाद में जो घंटे की वैल्यू है वो पाँच और छः के बीच कह रहा है ना, तो पाँच जो है वो एच की जगह रख दीजिए वैल्यू, यानी तीस और गुणे में आपका पाँच, और उसके बाद आपका माइनस, और यहाँ पर जो मिनट की वैल्यू है इसको आप निकाल लीजिए, वही आपका आंसर यहाँ से हो जाएगा। तो ये एक्चुअल तरीका आप अपना सकते हैं। एम की वैल्यू यहाँ से जो निकालेंगे, मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ, एम की वैल्यू निकल करके आएगी तीन सौ और बटे में आपका ग्यारह करके, और तीन सौ बटे ग्यारह की वैल्यू यही होती है सत्ताईस सही तीन बटे ग्यारह। तो इन्होंने डायरेक्ट ही लिख दिया है, आपको मैंने इसलिए बता दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनिल और सुमन मिलकर किसी काम को बारह दिनों में कर सकते हैं, जिसे अनिल अकेला बीस काम बीस दिनों में कर सकता है। यदि सुमन को अकेला ही काम करना पड़े तो ये कितना समय लगेगा। तो यहाँ पर ही सारे क्वेश्चन देख रहे हैं, दो हज़ार बाईस वाले ही चल रहे हैं। अनिल और सुमन एक काम को कितने दिनों में करते हैं, बारह दिनों में। अच्छा, इन्होंने एक बटे बारह के जरिए करके दिखाया है।
वैसे भी कर सकते हैं, डायरेक्ट ऐसे भी कर सकते हैं। जैसे लिखा है ना कि अनिल के लिए ए लिख दिया, अनिल और सुमन मिलकर के किसी काम को बारह दिनों में करते हैं, और यदि अनिल अकेला करता है उसी काम को तो आपसे कह रहा है वो बीस दिनों में कर सकता है। और दोनों का एलसीएम क्या हो जाएगा, बारह और बीस का टोटल जो वर्क होगा वो साठ निकल के आ जाएगा। ये दोनों का एलसीएम है। अब पर डे का निकालिए तो बारह पंचे साठ होता है, यानी पांच यूनिट पर डे करते हैं ए और एस, यानी अनिल और सुमन मिल करके। बीस से साठ में तीन बार में जाता है, यानी तीन यूनिट पर डे अगर हम जो आपका अनिल है वो अकेला करता है। पूछा क्या गया है, पूछा गया है कि सुमन को अकेले कितना समय लगेगा। तो अगर अनिल और सुमन में से इस अनिल को घटा दें तो केवल सुमन बचेगा, यानी पांच में से तीन अगर घटा दें तो केवल आपका सुमन का वर्क पर डे का निकल आएगा। तो कितना निकल कर आएगा, सुमन का जो पर डे का वर्क निकल आएगा वो दो यूनिट पर डे निकल के आएगा अगर इसको आप घटा दें। टोटल वर्क साठ है और दो यूनिट पर डे का काम करते हैं, साठ से दो को डिवाइड करेंगे कितना आएगा, तो तीस आ जाएगा आंसर। तो साठ बटे तीस दो कर देंगे तो आपका तीस यूनिट, तो तीस दिन है उसमें पूरा काम हो जाएगा। तीस दिन ऑप्शन डी में दे रखा है, ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। अब इसी को ही बटे में मान के भी कर सकते हैं, एक बटे बारह करके, जैसे जैसे सही लगे। देखिए यहाँ से भी एक बटे तीस ही आएगा। अगला कह रहा है पचपन विद्यार्थियों की एक कक्षा है जिसमें चौसठ को चौंतीस को क्रिकेट खेलना पसंद है पचपन विद्यार्थियों में, और छब्बीस ऐसे हैं जिनको बैडमिंटन खेलना। साथ ही प्रत्येक विद्यार्थी दो खेलों में से कम से कम एक खेल खेलना पसंद करता है। कितने विद्यार्थी क्रिकेट और बैडमिंटन दोनों? तो विद्यार्थियों की कुल संख्या पचपन, क्रिकेट वालों की संख्या थर्टी फोर, बैडमिंटन वालों की संख्या ट्वेंटी सिक्स, और बचे कितने वो निकालने के लिए पचपन में दोनों को जोड़कर घटा दीजिए। तो चौंतीस और छब्बीस को अगर जोड़ेंगे और पचपन से घटाएंगे तो पाँच आपका बचेगा। तो पाँच कौन से हो जाएंगे, पाँच वो हो जाएंगे जो बचे, जो कि यहाँ पर कह रहा था कि प्रत्येक विद्यार्थी दो खेलों में से कम से कम एक साथ एक खेल खेलना पसंद करता है। कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जो क्रिकेट और बैडमिंटन दोनों खेलना पसंद करते हैं? तो ये आपका पांच यहाँ से निकल के आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। और ये चीज़ ऊपर क्लियर भी की गई थी कि जितने भी अभ्यर्थी थे वो दो खेलों में से कम से कम एक खेल तो खेलना पसंद ही करते हैं। तो ये सब एक एक खेल वाले थे, जो बचे वो खाली वही दो खेल वाले थे, तो बच्चे वाले कितने, पांच थे, इसीलिए यही बैडमिंटन और क्रिकेट खेलने वाले विद्यार्थियों की संख्या पांच आपका आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंद्रह क्वेश्चन हो चुके हैं। वीडियो से जो भी लोग जुड़ते जा रहे हैं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा। प्रश्न नंबर सोलह आपका जो है वो देखते हैं। सोलह प्रश्न कह रहा है कि वे दो प्राकृतिक संख्याएं कौन सी हैं जिनका गुणनफल आपका दे रखा है यहाँ पर चौबीस सौ और उनके वर्गों का गुणनफल आपको दे रखा है चौबीस सौ, उनके वर्गों का योगफल बावन सौ है। तो वही पूछ रहा है दो प्राकृतिक संख्याएं कौन सी। ऑप्शन से भी कर सकते हैं, गुणनफल किनका चौबीस सौ है, ऑप्शन से देख लीजिए, यहाँ पर ही बारह दूना चौबीस दे रखा है, एट थ्री ट्वेंटी फोर यहाँ भी है, यहाँ पर छः चौक चौबीस है और यहाँ पर भी होगा फिर।
इनके वर्गों का योगफल भी चेक करिए, तो बारह बारह एक सौ चौवालीस करके होगा और दो दो चार करके चार सौ करके होगा, तो ये तो पहला ऑप्शन बहुत कम रह जाएगा बावन सौ से। यस, हाँ ऑप्शन से कर लीजिए। देखिए यहाँ पर भी ऑप्शन किया गया, हाँ यहाँ पर भी गुणनफल चौबीस सौ, उनके वर्गों का योगफल, तो ये आपका डी वाला आंसर आएगा साठ और चालीस करके। सबसे अच्छा तरीका है ऑप्शन से कर लीजिए। सौ और पाँच सौ के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं चार, पाँच और छः से आपकी विभाजित हैं? तो कितनी संख्याएं हैं? चार, पाँच और छः तीनों संख्याओं से विभाजित होने वाली संख्या, वो संख्या जो इन तीनों संख्याओं के एलसीएम से कटे हैं। इनका एलसीएम क्या होगा चार पाँच छः का, तो साठ हो जाएगा। अब सौ और पाँच सौ के बीच साठ से विभाजित होने वाली संख्याएं जो हैं वो आपको देखना है। तो साठ का पहाड़ा छः दूना बारह, छः तीन अठारह, ऐसे करके आप देखेंगे तो पाँच सौ तक चार सौ अस्सी तक जाएगा। यानी इस प्रकार से इतनी संख्याएं होंगी जो आपकी साठ से कटेंगी। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात संख्याएं आपका आंसर हो जाएगा। तो कहने का मतलब क्या था? कहने का मतलब था कि आप चार पाँच और छः तीनों से अलग अलग ना चेक करके इनका एलसीएम निकाल लीजिए। डायरेक्ट एलसीएम से जो जो संख्याएं कट रही हैं वही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सत्तर किलोग्राम मिश्रण में बालू और सीमेंट का अनुपात चार अनुपात एक है आपका। मिश्रण में कितना बालू मिला और दिया जाए कि उसमें बालू और सीमेंट का रेशियो, ये प्रैक्टिस सेट में बहुत बार करा चुके हैं। सत्तर किलोग्राम का टोटल मिश्रण है, बालू और सीमेंट का रेशियो चार अनुपात एक आपको दे रखा है, दे रखा है। अब मिश्रण में आपको सबसे पहले बालू निकालनी है। बालू का रेशियो है कितना? बालू का चार है। तो चार का निकालने के लिए बटे में जो पांच आए ये दोनों का टोटल होता है चार और एक, तो टोटल पांच, और सत्तर से गुणा कर दीजिए तो इससे इस सत्तर में जो बालू है वो आपकी निकल करके आ गई कितनी? छप्पन किलोग्राम इसमें जो है आपकी बालू है। ये समझ में आपको आ गया होगा। इसी प्रकार जो बाकी बचा है सत्तर में अगर छप्पन घटा दें तो जो बाकी बचा है वैल्यू चौदह किलोग्राम वो आपकी सीमेंट की निकल के आ गई। तो घटा के भी निकाल सकते हैं और चाहें तो फिर इस एक रेशियो से भी निकाल सकते हैं। एक रेशियो से निकालेंगे तो गुणे एक बटे पांच करेंगे तो आपको सत्तर में बालू और सीमेंट पता चल गई। अब आगे क्या कह रहा था? आगे कह रहा था मिश्रण में कितना बालू और मिला दिया जाए, तो बालू है कितनी? छप्पन है। इसी छप्पन में ही मिलाएंगे एक्स किलोग्राम, ठीक। सीमेंट तो चौदह किलोग्राम थी, वैसे की वैसी ही रहेगी। तो ऐसा मिलाने पर रेशियो कह रहा है नया छह अनुपात एक हो जाता है। अब छह अनुपात एक छप्पन प्लस एक्स, तो ये एक्स मिलाया गया, चौदह का चौदह वैसे ही रहेगा सीमेंट वैल्यू, और रेशियो क्या हो जाता है छह अपॉन एक, यानी छह बटे एक लिख दिया। अब इसको सॉल्व करके एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए। एक्स की वैल्यू कितनी निकल के आएगी? अट्ठाईस किलोग्राम निकल कर आएगी। ये अट्ठाईस किलोग्राम वो वैल्यू है जो यहाँ पर मिलाई गई थी, वही पूछा गया था मिश्रण में कितना बालू मिला दिया जाए, तो अट्ठाईस अगर मिला देंगे आप तो छह अनुपात एक का रेशियो आपको प्राप्त हो जाएगा।
एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई 10 सेंटीमीटर 24 सेंटीमीटर, परिमाप इसका क्या होगा? तो ये आपका एबीसीडी एक समचतुर्भुज है, विकर्ण इसके दे रखे हैं 10 सेंटीमीटर और 24 सेंटीमीटर, और साथ ही यहाँ पर ए ओ आपका यानी इसका हाफ निकाला गया है, जो विकर्ण है पूरा ए सी है, इसका हाफ निकाला गया तो 5, और इसी प्रकार ओ बी निकाला गया है तो ये आपका इसी का ही 24 का आधा करके 12, तो ये आपने दोनों का हाफ करके निकाल लिया। उसके बाद आप देखें यहाँ पर इन्होंने पाइथागोरस प्रमेय निकाल लगाई है इस ए बी की वैल्यू को निकालने के लिए। ये जो ए बी देख रहे हैं इसको निकालने के लिए ओ ए का स्क्वायर और आपका ओ बी का स्क्वायर, तो हमने दोनों की वैल्यू ऑलरेडी ऊपर लिख रखी है, एक की 5 हो जाएगी और एक की 12 हो जाएगी। 5 और 12 का वैल्यू रखेंगे, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर करके 5 स्क्वायर प्लस 12 स्क्वायर, 5 स्क्वायर 25, 12 का 144, 169, यानी ए बी की वैल्यू 13 आपकी निकल करके आ गई। पूछा क्या गया था? परिमाप पूछा गया था, इस चीज को ध्यान दीजिएगा, लंबाई दे रखी है दोनों की विकर्णों की और परिमाप पूछा गया था। अब समचतुर्भुज का जो परिमाप होता है वो क्या होता है? वो होता है 4 गुणे भुजा करके, तो भुजा हमने इसीलिए निकाली ही है, तो 4 गुणे 13 करके कर देंगे, 52 सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा। समझ गए भुजा क्यों निकाली है? तो इस प्रकार से 52 सेंटीमीटर आपका बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। अगला देखते हैं, 150 रुपए प्रति दर्जन की दर से संतरे बेचने पर राशि को 25% की हानि होती है। अगर वो 150 रुपए प्रति दर्जन की दर से बेचे, 20% का अगर लाभ कमाना है तो उसको किस दर से बेचना जो है वो पड़ेगा। अब देखिए 150 रुपए प्रति दर्जन की दर से अगर बेच रहा है तो हानि जो है 25% हो रही है, यानी इस 125 का आपको निकालना पड़ेगा कि आपने खरीदी कितने की थी। अब आपको ये समझिए कि अगर 25% का लॉस हो रहा है यानी वो 75% जो है वो वैल्यू बराबर हो जाएगी कि 75% ये बराबर हो जाएगी जितने में आपने बेची है। यहाँ पर ऊपर लिखा था ना कि 150 रुपए प्रति दर्जन की दर से संतरे बेचने पर राशि को 25% की हानि होती है। 25% की हानि हो गई तो बचा 75% और ये 75% इस 150 रुपए के बराबर हो जाएगा। यही तो कह रहा है 150 के बराबर हमारा हो जाएगा। और 100% क्या होगा? 100% उसकी एक्चुअल वैल्यू होगी, मतलब आपने कम में बेची तभी तो आपको लॉस हुआ है, तो एक्चुअल में उसने खरीदा कितने का था वो निकालने के लिए 100% निकालिए, तो 1% की वैल्यू क्या हो जाएगी 150 बटे में आपका 75, और 100% की वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ पर दो जीरो लग जाएंगे और 100% की वैल्यू के लिए 100 से गुणा कर दीजिए, ये वैल्यू आ जाएगी 100% की। तो इसका निकल के वैल्यू का आंसर क्या आएगा, 200 प्रति दर्जन आ जाएगा। यानी उसने एक्चुअल में जो संतरा खरीदा होगा वो 200 रुपए में खरीदा था पर दर्जन के हिसाब से, पर उसने बेच 150 में दिया, इसलिए उसे 25% की हानि हो गई। आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है अगर 20% का लाभ कमाना है तो उसे कितने में बेचना होगा, यानी 120% की वैल्यू पूछी गई है। यानी अगर हम इस 200 का 120% निकाल लें तो आपको पता चल जाएगा कि 20% का लाभ कमाने के लिए उसे कितने में बेचना होगा, 240 रुपये प्रति दर्जन में बेचना होगा, वही दो सौ गुणे एक सौ बीस बटे सौ निकाला गया है। आंसर आपका दो सौ चालीस यहाँ पर आ जाएगा, समझ भी गए होंगे, आंसर हो जाएगा सी वाला। अगला देखते हैं इक्कीस क्वेश्चन। अच्छा, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जैसे हेडमास्टर का दे रखा है तो उसका लेवल बढ़ ज़्यादा भी होगा, बहुत ज़्यादा कठिन होगा तो ड्रॉप कर देंगे, अगर थोड़ा सा समझने लायक होगा तो समझा देंगे। ए से बी के लिए दो बस टिकट और शहर ए से सी के लिए तीन टिकट की कीमत सेवेंटी सेवन रुपए है। तो ए से बी तक का किराया मान लेते हैं एक्स और ए से सी तक का किराया मान लेते हैं वाई। ठीक, अब कह रहा है कीमत कितनी है, सेवेंटी सेवन रुपए है, यानी कि two x plus three y बराबर होगा सेवेंटी सेवन के। ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि आगे अगली कंडीशन लिखी गई है, ये शहर ए से बी के लिए तीन टिकट और शहर ए सी ए से सी के लिए दो टिकट। तो दो टिकट का मतलब क्या है, दो से गुणा हो जाएगा, और तीन टिकट का मतलब क्या है कि तीन से गुणा हो जाएगा, तो वही two x plus three y बराबर सेवेंटी सेवन के बराबर हो जाएगा। और यही सेम चीज सेवेंटी सेवन वाले में भी थी, समझ रहे हैं, ये तो नीचे सेवेंटी थ्री वाले के लिए है, जो सेवेंटी सेवन वाले के लिए था यहाँ पर भी तो दो बस टिकट इन्होंने खरीदी, ए और ए से बी जाने के लिए और ए से सी जाने के लिए तीन टिकट खरीदी है। तो ए से बी के लिए हमने माना क्या था, ए से बी के लिए एक्स माना था, इसलिए एक्स से दो गुणा हुआ, और इसके बाद ए से सी के लिए तीन टिकट जो है तो इसलिए हमारा वाई हमने माना था तो इसलिए तीन से गुणा हो गया, दोनों की वैल्यू सेवेंटी सेवन। सेम इसी प्रकार सेवेंटी थ्री के लिए भी निकाल लेंगे, तीन टिकट और यहाँ दो टिकट, यानी three x plus two y बराबर सेवेंटी थ्री। ये चीज मेन इसमें समझ में आनी चाहिए, बाकी आगे कुछ नहीं है। सॉल्व कर लेंगे दोनों समीकरण को, यहाँ से y की वैल्यू निकल आएगी, वही वैल्यू में रख देंगे, वहां से x की वैल्यू भी निकल आएगी, तो दोनों की वैल्यू निकल आएगी। पूछा क्या था, पूछा यही था ए से शहर बी और सी का किराया क्या होगा, तो यहाँ पर ए से शहर पहले बी का निकालेंगे, तो ए से बी के लिए हमने x माना था, x की वैल्यू हमारी तेरह आई है तो पहला आंसर तेरह हो जाएगा। उसके बाद हमारा ए से सी के लिए निकालना था, तो ए से सी के निकालने के लिए जो आपकी वैल्यू है वो हमने y मानी थी, तो हमारा दूसरा जो आंसर y की वैल्यू आ रही है सत्रह, वो हो जाएगा। तो आंसर यहाँ पर आपका तेरह और सत्रह जो है वो हो जाएगा। इस तरीके से आंसर में ही हम इसलिए आपको समझा रहे हैं, इसमें थोड़ा कम समय लगेगा। अगर हम एक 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 पॉइंट लिखेंगे ना तो यही आपका ज़्यादा से समय इसमें से व्यस्त होगा, इसलिए हम सोच रहे हैं कम समय में ज़्यादा चीज़ समझ पाए आप। अगला है, एक छात्र ने सही से दुगनी गलतियां प्राप्त की, यदि उसने कुल अड़तालीस प्रश्न हल करने का प्रयास किया तो उसने कुल कितने सही हल किए। समझ रहे इस बात को क्या कह रहा है, एक छात्र ने सही से दुगनी गलतियां की, अगर वो एक्स जो है वो सही प्रश्न करता है तो टू एक्स जो है वो गलतियां करता है, और दोनों का टोटल 48 दे रखा है, तो एक को x मान लीजिए, एक को टू एक्स मान लीजिए, दोनों का टोटल 48 है, x की वैल्यू 16 आ जाएगी। और यही आपसे पूछा गया था, 16 हो जाएगा कि उसने कितने सही हल किए, x की वैल्यू आपका यहाँ से निकल के आ जाएगी। अनुक्रम पूछ रहा है क्यू एन के डैश ई में लुप्त अक्षर इनमें से कौन सा है, तो आंसर यहाँ पर क्यू से एन में माइनस तीन माइनस तीन माइनस तीन इस तरीके से हो रहा है, आंसर यहाँ पर एच वाला जो है वो हो जाएगा। अगला है अनुक्रम चार आठ सोलह चौसठ में लुप्त संख्या कौन सी होगी। मैं डायरेक्ट आंसर बता दे रहा हूँ, तो आप वीडियो को रोक लीजिएगा, खुद से सोचिएगा कि चार से आठ में डिफरेंस कितने का है। जैसे चार का है, ऐसे ही वो किसी का स्क्वायर तो नहीं हो रहा है, किसी का क्यूब तो नहीं हो रहा है, मल्टीप्लाई तो नहीं हो रहा है, वैसे आपको चेक करना है। तो यहाँ देख रहे हैं चार से आठ, दो का गुणा, फिर सोलह, दो का गुणा, फिर सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, यानी इस प्रकार से बत्तीस आपका आंसर यहाँ से आ जाएगा। अगला कह रहा है बाएं से दाएं लुप्त अक्षर यहाँ पर देखना है, ये जेड लिखा है इधर और इधर, तो वी और जेड, इसमें आपको लेटर का आंसर तीन तीन देखिए, वी से एस में देखेंगे तो एस से इधर वी की तरफ तीन बढ़ा है, और जेड से एस की तरफ देखेंगे तो सात घटा है, तो माइनस सेवन प्लस थ्री इस तरीके का आपका डिफरेंस है। और यहाँ पर इसमें भी पूछा गया फिल इन the blanks, इसमें भी, इसमें भी, तो सब में आपको कर लेना है। आंसर यहाँ पर जे एस एन आ जाएगा। बस ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए। पहले माइनस सेवन किया गया, फिर माइनस तीन, माइनस सेवन माइनस तीन, नहीं माइनस सेवन फिर प्लस तीन, माइनस सेवन प्लस तीन, माइनस सेवन प्लस तीन। जैसे सी है तो डी ई एफ, तीन आगे अक्षर बड़ा है। यदि किसी कूट भाषा में कुमार को ये लिखा जाता है तो उसी में इमोशनल को कैसे लिखा जाएगा, तो कुमार को कैसे लिखा गया है उसको पहले चेक करिए। तो के यू एम ए आर को जस्ट एक एक जोड़ दिया गया, J K L U V M N A B R S. तो इसी प्रकार इमोशनल में भी सभी अक्षरों में एक एक जोड़ करके एफ एन पी यू ऐसे करके आंसर आ जाएगा, जो कि यहाँ पर बी वाले ऑप्शन में दे रखा है। एक कक्षा में इकतीस छात्रों में अनिल और सुनील का क्रम क्या रहा है, ऊपर से क्रमशः सातवां और ग्यारहवां है, इकतीस टोटल छात्र हैं, ठीक है। उसके बाद क्या रहा है, कक्षा में नीचे से उनका क्रम क्या होगा, तो अनिल की अगर बात करते हैं ऊपर से सातवें नंबर पर है, तो टोटल इकतीस बच्चे हैं, उसमें से घटा करके एक जोड़ना होता है तो उससे नीचे वाला क्रम निकल आएगा। इकतीस टोटल है, उसमें से सात घटाएंगे और आपका चौबीस आएगा, उसमें एक जोड़ देंगे पच्चीस आ जाएगा। तो यानी इसी प्रकार सुनील का ऊपर से ग्यारहवां दे रखा है, तो उसमें भी सेम टोटल छात्रों में से घटाएंगे और एक जोड़ देंगे, तो इकतीस माइनस ग्यारह करके एक जोड़ देंगे तो इक्कीस आ जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, पच्चीसवां और आपका बाईसवां। आंसर पच्चीसवां और बाईसवां कि इक्कीसवां, इक्कीसवां, पच्चीसवां और इक्कीसवां आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। अगला कह रहा है एक्स का अर्थ अगर डिवाइड है, माइनस का अर्थ मल्टीप्लाइड है, डिवाइड का अर्थ प्लस है, प्लस का अर्थ माइनस है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी। यहाँ पर सभी चिन्ह जो देख रहे हैं ना बदल लीजिए, जैसे माइनस है तो इसका अर्थ मल्टीप्लाइड है तो यहाँ पर मल्टीप्लाइड लगा दीजिए। इसी प्रकार आपका डिवाइड है, डिवाइड को क्या लिखा जाता है, डिवाइड को प्लस लिखा जाता है तो यहाँ पर प्लस लगा दीजिए। मल्टीप्लाइड है, मल्टीप्लाइड को डिवाइड लिखा जाता है तो यहाँ पर डिवाइड लगा दीजिए। इसी प्रकार प्लस है तो प्लस को क्या लिखा जाता है, प्लस को माइनस लिखा जाता है, यहाँ माइनस लगा दीजिए। अब लगा दीजिए बॉडमास का रूल, पहले ब्रैकेट को सॉल्व कर लीजिए, उसके बाद डिवीजन, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर एडिशन, फिर सब्ट्रैक्शन, ये क्रम आपका हो जाएगा। वही यहाँ पर आपको सॉल्व करके दिखाया भी गया है। जैसे यहाँ पर ब्रैकेट में देखेंगे तो पंद्रह डिवाइडेड, ये तो अच्छा चिन्ह बदलने के बाद ये हो जाएंगे, तो इसमें देखिए यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन है एडिशन है, तो पंद्रह तिया पैंतालीस पहले मल्टीप्लिकेशन होता है फिर एडिशन होता है, पैंतालीस में उन्नीस जोड़ेंगे चौंसठ आ जाएगा।
उसके बाद डिवाइड ब्रैकेट जब खुल जाएगा तो बाहर डिवाइड एट माइनस सिक्स है तो यहाँ पर डिवीजन होगा, फिर सब्ट्रैक्शन होता है। तो पहले डिवाइड करेंगे तो आठ से काटेंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, आठ माइनस छः होगा तो यहाँ दो बचेगा, दो आंसर आपका हो जाएगा। अगला देखते हैं, स्पोर्ट्स लोगों से संबंधित है उसी तरह से जैसे नेशन संबंधित है, तो किससे संबंधित है? ये आपका एम्बलम जो है, पहला ऑप्शन जो देख रहे हैं इससे संबंधित हो जाएगा। और बाकी इसमें क्या कहा गया है कि जैसे लोगो जो है स्पोर्ट्स का चिन्ह होता है, उसी प्रकार एम्बलम जो है वो नेशन का चिन्ह जो है वो होता है। तीन और चार के बीच किस समय घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ जो है वो होंगी, तो सेम वही तरीका जो फॉर्मूले से बताए थे वैसे कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, देखिए यहाँ फॉर्मूला लगा के दिखाया भी है, थीटा बराबर तीस गुणे एच माइनस ग्यारह एम बटे दो। जब दोनों सुइयां, यही चीज मैंने समझाने की प्रयास किया था ऊपर कि जब दोनों सुइयां एक साथ होती हैं तो थीटा की वैल्यू जीरो हो जाएगी। थीटा की जगह जीरो रख दीजिए, तीस को तीस रख दीजिए। एच क्या होगा, एच वो वैल्यू है जहां से टाइम पूछा गया तीन, यानी घंटे की जगह तीन रख दीजिए और ग्यारह एम बटे दो में एम की वैल्यू निकाल लीजिए। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो तीस तीन हो जाएगा नब्बे और यहाँ पर ग्यारह एम बटे दो है, बराबर के उधर ले जाइए तो माइनस का प्लस में बदल जाएगा, नब्बे की वैल्यू ग्यारह एम बटे दो हो जाएगी। ग्यारह एम की वैल्यू निकालेंगे तो नब्बे को दो से गुणा कर देंगे, एक सौ अस्सी आ जाएगा। एम की वैल्यू निकालेंगे एक सौ अस्सी बटे ग्यारह, और एक सौ अस्सी के बटे ग्यारह का मतलब होता है सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट करके, और यही आपकी तीन बज के सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर घड़ी की सुइयां एक साथ होंगी। ये क्वेश्चन पूछा जरूर जाता है, तो अगर नहीं समझ में आ रहा है, एक बार में नहीं आ रहा है, दो बार में नहीं आया, पर आपको इसको छोड़ना नहीं है, सीख जरूर लेना है ताकि अगर आए तो कर ले जाएं। अगला कह रहा है इनमें से कौन सा प्रयुक्त संख्या का वर्ग नहीं हो सकता। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए आपको क्या करना है, जो भी वैल्यू दे रखी है उसका आपको वर्गमूल निकाल लेना है। जैसे सत्ताईस दो सौ पच्चीस है, इसका एक सौ पैंसठ का होगा, ये एक सौ तिरासी का होगा, ये दशमलव में आ जाएगा, यानी सी वाला आंसर जो है वो वर्गमूल में नहीं आ रहा है, पूर्ण संख्या नहीं आ रही है, इस तरीके से सी वाला आंसर हो जाएगा। बाकी इसमें यही कह रहा है कि इकतीस दो सौ पैंतालीस संख्या प्रयुक्त संख्या का वर्ग जो है वो नहीं हो सकता, बाकी सभी हैं। अगला देखते हैं, अगला कह रहा है दिया गया है यहाँ पर nine x minus four y बराबर fourteen, seven x minus three y बराबर ग्यारह, तो एक्स और वाई के मान क्या होंगे। अच्छा एक चीज मैं आपको और बता दूं कि जितने भी हम क्वेश्चन करा रहे हैं वो BPSC हेडमास्टर और BPSC के अलावा जितने भी बिहार से रिलेटेड पेपर हैं 2022 वाले करा रहे हैं। तो हम ऐसा करेंगे कि 2022 के जितने क्वेश्चन, लगभग 50 क्वेश्चन ही 2022 में आ भी चुके हैं, तो वही देखेंगे और आगे भी देखेंगे तो फिर वो 2021 वाले सारे देख लेंगे, उससे वीडियो भी नहीं बड़ा होगा और ईयर बाई ईयर समाप्त भी हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देखिए क्या है, इन दोनों वैल्यू को सॉल्व कर लीजिए, एक्स वाई आ जाएगा, इसमें तो कुछ है ही नहीं। समीकरण एक मान लीजिए, समीकरण दो मान लीजिए, एक्स में से अगर सात से और समीकरण दो को नौ से गुणा करके घटा दें। क्यों गुणा किया गया है, क्योंकि यहाँ पर जो चौदह देख रहे हैं, ये चौदह से मतलब नहीं, आप इधर वाली संख्या को बराबर कर लीजिए, जैसे ये नौ लिखा हुआ है और यहाँ सात लिखा है, आप इनमें अगर वैल्यू को बराबर कर लेंगे तभी तो एक्स या वाई में से वैल्यू कटेगी। तो अगर हम समीकरण एक को सात से गुणा करें तो नाइन सेवन सिक्सटी थ्री जो यहाँ लिखा हुआ है। इसी प्रकार अगर समीकरण दो को पूरे में गुणा होता है, नौ से गुणा करेंगे तो नाइन सेवन सिक्सटी थ्री जो कि यहाँ लिखा है। अब दोनों ऊपर भी सिक्सटी थ्री एक्स या माइनस का सिक्सटी थ्री एक्स, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, दोनों वैल्यू कट जाएंगी। अब दोनों वैल्यू कट जाएंगी तो आपको एक वैल्यू वाई की निकालने में हेल्प हो जाएगी। अब ये भी ध्यान दीजिएगा, जब जैसे उस समीकरण में गुणा करते हैं एक में तो सब पूरे से होता है, सात से इधर गुणा करेंगे सात चौको अट्ठाईस वाई, और यहाँ गुणा करेंगे तो सात से तो चौदह सत्ते अट्ठानवे। सेम यहाँ पर भी नौ से जब गुणा करेंगे तो पूरे समीकरण में होता है गुणा, तो नौ से तीन, नौ तीन सत्ताईस, और यहाँ पर इलेवन को नौ से करेंगे तो नाइन्टी नाइन। अब यहाँ पर चिन्ह बदल जाते हैं, जैसे नीचे माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ पर आपका प्लस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पर प्लस था यहाँ माइनस हो गया, तो ये प्लस का ये माइनस का, तो ये तो कट गया आपकी वैल्यू दोनों, ये वाली कट गई। अब यहाँ पर माइनस का अट्ठाईस है, प्लस का सत्ताईस वाई है, तो आपकी वैल्यू माइनस का वाई एक बचेगी, क्योंकि माइनस की वैल्यू ज़्यादा है इसलिए माइनस में ही आएगा मान। यहाँ पर अट्ठानवे और यहाँ पर माइनस का निन्यानवे, यहाँ भी माइनस आएगा। अब इधर वाला माइनस इधर वाले माइनस से कट जाएगा तो वाई की वैल्यू वन आ जाएगी। अब वाई की वैल्यू वन आ गई तो ऊपर रख दीजिए किसी समीकरण में, तो एक समीकरण में अगर रख देंगे तो वहां से आपका एक्स का वैल्यू भी आ जाएगी, तो एक्स की वैल्यू दो आ जाएगी, तो दो और एक जो है यही आपके एक्स और वाई के मान आ जाएंगे, जो कि डी वाले ऑप्शन में दे रखा है, यही आपका आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला कह रहा है सॉल्व कीजिए इसको, चार सौ छप्पन प्लस तीन सौ अट्ठावन का स्क्वायर माइनस दो चार सौ छप्पन। अब देखिए जब ऐसे रिपीट होता है ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसमें जोड़ दें, इसमें गुणा कर दें, आपको देखना होता है यहाँ पर कौन सा पैटर्न लग रहा है, कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, वही यहाँ पर आप देखिए पहचानिए क्या इन्होंने पैटर्न से किया है, तो बिल्कुल किया है। देखिए कैसे किया, चार सौ छप्पन प्लस तीन सौ अट्ठावन का स्क्वायर माइनस दो चार सौ छप्पन गुणे तीन सौ अट्ठावन बटे में चार सौ छप्पन स्क्वायर प्लस तीन सौ अट्ठावन का होल स्क्वायर, ऐसे करके दिया हुआ है। अब ये वाली वैल्यू और माइनस टू ए बी ये अलग अलग है। देखिए यहाँ पर जो फॉर्मूला लग रहा है वो देखिए ए पूरा सेलेक्ट होने लगता है, ये वाली वैल्यू देखिए केवल ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर जो कि यहाँ लिखा है, बी स्क्वायर जो कि यहाँ लिखा है, और plus two A B plus two और ए की वैल्यू चार सौ छप्पन और बी की वैल्यू थ्री फिफ्टी एट। तो ये हमारा जो है वो फॉर्मूला लग गया है ए प्लस बी का। लाइन ही खींच देते हैं, ये पूरा सेलेक्ट हुआ जा रहा है। देखिए ये वाला फॉर्मूला लग गया A square plus B square plus two A B, ठीक। और ये माइनस टू ए बी करके जो लिखा था इस वो ऐसे ही रहने दीजिए, इसमें कोई बदलाव नहीं। अब ये प्लस का टू ए बी ये वाला और माइनस का टू ए बी ये वाला पूरा पूरा जाएगा कट, बचेगा क्या, केवल इतना भाग बचेगा ऊपर जो कि हमारा ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है, और नीचे वाला जो भाग बचेगा वो भी प्लस में है, वो भी नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है। अब फिर से देखिए ऊपर और नीचे वैल्यू बराबर हो गई, तो ये वाली पूरी वैल्यू जो है आपकी कट जाएगी नीचे वाली वैल्यू से, तो बचा क्या, दो बचा, दो आंसर हो जाएगा, यही यहाँ पूछा गया था।
तो बी वाला आंसर हो जाएगा, आंसर दो जो है वो यहाँ पर आ जाएगा। मैंने वही कहा कि जब भी इस तरीके क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको ये देखना है कि इसमें कैसे स्ट्रक्चर आ रहा है। दिया गया है nine x square plus six x minus thirty five बराबर जीरो, तो एक्स की वैल्यू जो है वो क्या होगी। तो यहाँ पर आपको इस वाले द्विघात समीकरण से एक्स की वैल्यू निकालनी है। द्विघात समीकरण का तरीका क्या होता है, यहाँ पर जो वैल्यू दी गई होती है थर्टी फाइव और यहाँ पर आपकी जो दे रखी वैल्यू नौ, इनका इनका गुणा देखना होता है कितना होता है। तो पैंतीस गुणे नौ आपका होगा तीन सौ पंद्रह करके, ठीक। तो इनका गुणा करने पर क्या आएगा तीन सौ पंद्रह। अब आपको जो सेंटर में वैल्यू दे रखी होती है सिक्स एक्स, इसको इस तरीके से ब्रेक करना होता है कि घटाने पर सिक्स एक्स ही आए, परंतु उनके जो नंबर होंगे उनका गुणा करने पर आपका ये तीन सौ पंद्रह है। यानी सिक्स एक्स को इक्कीस एक्स माइनस पंद्रह एक्स अगर आप लिखेंगे तो यहाँ पर इक्कीस एक्स में से अगर पंद्रह एक्स घटाएंगे तो आएगा तो सिक्स एक्स ही, परंतु इक्कीस और पंद्रह को आप आपस में गुणा करेंगे तो ये तीन सौ पंद्रह के बराबर ही आएगा। इस तरीके से इसको ब्रेक करना होता है। तो यही चीज यहाँ पर की गई है, जो सिक्स एक्स लिखा गया है इसको हमने ब्रेक कर लिया तो इक्कीस एक्स और माइनस पंद्रह एक्स में, तो नाइन एक्स स्क्वायर ऐसे ही था, ये ब्रेक कर लिया, यहाँ पर माइनस पैंतीस बराबर जीरो। अब देखिए यहाँ पर कॉमन क्या आ रहा है, नाइन एक्स स्क्वायर और इक्कीस एक्स में, तो यहाँ पर नौ एक्स स्क्वायर है तो थ्री एक्स कॉमन ले लीजिए, यहाँ नौ है तो तीन बचेगा, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है तो यहाँ पर एक्स हो जाएगा, और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, यहाँ सात बचेगा, एक्स तो ऑलरेडी बाहर आ चुका है। इसमें क्या कॉमन आ रहा है, पांच आ रहा है कॉमन, पांच ले लीजिए, और माइनस भी वैल्यू कॉमन में आ रही, तो अगर अंदर माइनस है तो अंदर प्लस बचेगा, क्योंकि माइनस ऑलरेडी हम कॉमन ले चुके हैं। तो पांच कॉमन लेने पर पांच तिया पंद्रह और एक्स तो बचेगा ही आपका, क्योंकि एक्स तो लिया नहीं है, पांच सत्ते पैंतीस। ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू दोनों बराबर आ गई, थ्री एक्स प्लस सेवन, इसको अलग लिख लीजिए, थ्री एक्स और माइनस फाइव इसको अलग लिख लीजिए, तो एक वैल्यू इधर एक वैल्यू इधर। अब दोनों को एक एक बराबर जीरो के बराबर रखिए। अगर थ्री एक्स प्लस सेवन को हम जीरो के बराबर रखेंगे तो एक वैल्यू हमारी क्या आएगी, माइनस का सेवन आएगी, जब सात को बराबर के उधर ले जाएंगे। इसी प्रकार थ्री एक्स, अच्छा सात के साथ तीन भी तो आपका है, तो सात बटे तीन करके आएगा। इसी प्रकार आप थ्री एक्स माइनस फाइव को जीरो के बराबर रखेंगे तो थ्री एक्स की वैल्यू पाँच होगी और ये वाला जो सात में तीन है वो बटे में आएगा, यानी पाँच बटे तीन, तो एक वैल्यू पाँच बटे तीन आएगी, एक वैल्यू माइनस सात बटे तीन आएगी। देखिए पहले ऑप्शन में दे रखा है पाँच बटे तीन और करके दे रखा है, हाँ यही वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, ये जो है इस तरीके से आ जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। तो दो हज़ार इक्कीस में मेट्रो शहर भागलपुर की जनसंख्या अड़तालीस हजार चार लाख सत्तासी हजार थी और कह रहा है दो परसेंट की दर से सालाना बढ़ती है, तो पाँच साल बाद क्या होगी। सेम फॉर्मूला आप जब सिंपल इंटरेस्ट या कंपाउंड इंटरेस्ट निकालते हैं वहां भी तो लगाते हैं कि धनराशि इतनी है और कोई दर दी गई होती है, पाँच साल बाद पूछी जाती है, तो वही फॉर्मूला लगेगा यहाँ भी। देखिए भागलपुर की जनसंख्या पी हो जाएगी, जैसे मूलधन होता है, पाँच साल बाद जनसंख्या का formula P one plus R per hundred की पावर एन, वैल्यू रख देंगे। यहाँ पर जो आपको निकालना है वो आपको पाँच साल बाद की ही जनसंख्या निकालनी, तो जो निकल करके आएगा यही आपका आंसर हो जाएगा। बस कैलकुलेशन थोड़ी सी फास्ट होनी चाहिए। Five three seven six eight करके पहले ही ऑप्शन दे रखा है, ये जो है वो हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखेंगे तो ये आपको कोर्स में नहीं होगा, यहाँ पर आपका फैक्टोरियल पर बेस्ड है। बाकी दिखाई दे रहा हूँ, जिसको देखना चाहें आप देख सकते हैं। फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन आते हैं पर आपके कोर्स में जो जैसे स्टार्टिंग में आया था उस तरीके के आ सकते हैं। तो इस तरीके से आपका ये प्रश्न एक आंसर आएगा। अगला कह रहा है कि यदि नौ विद्यार्थियों का औसत पच्चीस है, पांच विद्यार्थियों का आठ है, चौदह का क्या होगा? तो नौ को पच्चीस से गुणा कीजिए, पांच को आठ से गुणा कीजिए, तो पच्चीस को नौ से गुणा करेंगे दो सौ पच्चीस, ये नौ विद्यार्थियों का निकल आएगा। इसी प्रकार पांच विद्यार्थियों का निकालेंगे तो आठ गुणे पाँच चालीस निकल आएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो टू सिक्सटी फाइव आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ऊपर नौ है, नीचे पाँच है, टोटल कितने अभ्यर्थी हैं? नौ पाँच चौदह, तो चौदह अभ्यर्थियों का निकला है। अब इसका एवरेज निकालने के लिए चौदह से डिवाइड कर दीजिए तो अट्ठारह दशमलव नौ आपका आ जाएगा, जो कि यहाँ पर किसी ऑप्शन में नहीं है, तो ये हो जाएगा इनमें से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक। दो विद्यार्थी अनिल और असीमा एक परीक्षा में उपस्थित हुए, ठीक है। अनिल के परीक्षा में उत्तीर्ण होने की प्रायिकता, यहाँ भी प्रायिकता है, प्रायिकता वाले क्वेश्चन हम छोड़ ही रहे हैं, बाकी आपको दिखा देते हैं इसका सॉल्यूशन। अनिल के जो परीक्षा में उत्तीर्ण हैं वो अलग, असीमा के जो अलग हैं वो, और दोनों में जो पास हैं वो अलग। और इसकी वैल्यू आप देख रहे हैं पी करके जो दे रखा है इस ई वाले से और आपका एफ वाले से, ये जीरो पॉइंट जीरो टू निकल के आएगी। ये फॉर्मूला सीधे लग जाएगा, वैल्यू रख देंगे, यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो टू इसका दे रखा है, वो वैल्यू रख देंगे, एक में से घटा देंगे जीरो पॉइंट नाइन एट आएगा, जीरो पॉइंट नाइन एट आप देखेंगे ऑप्शन में दे रखा है बी वाले ऑप्शन। राम और मोहन मिलकर एक खाई को बारह दिनों में खोद सकते हैं, जिसे राम अकेला अगर करे काम तो तीस दिनों में खोद सकता है, ठीक है। मोहन अकेला कितने दिनों में इसे खोद सकता है? सेम वैसा ही क्वेश्चन जैसे वो वर्क एंड टाइम वाला आया था ना, सेम वैसे कर लीजिए कि राम और मोहन मिलकर के किसी काम को बारह दिनों में करते हैं, राम अकेला करेगा तो वो तीस दिनों में कर रहा है, और बारह और तीस का जो टोटल एलसीएम निकल करके आएगा वो साठ आएगा, नहीं साठ इनका टोटल वर्क हो गया। एक दिन का निकालिए तो बारह पंचे साठ, ये आ जाएगा पाँच यूनिट पर डे। इसी प्रकार तीस से निकालेंगे तो तीस दूनी साठ, यानी आ जाएगा दो यूनिट पर डे। और इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, पूछा किसका गया है, मोहन अकेला करेगा, तो इसमें से अगर ये घटा दीजिए तो मोहन अकेला का निकल आएगा। तो पाँच में से दो अगर घटाएंगे तो आपका कितना बचेगा, तीन यूनिट पर डे का जो है वो आ जाएगा। अब साठ टोटल वर्क है और तीन यूनिट पर डे का काम कर रहे हैं, तो डिवाइड कर दीजिए, बीस आंसर आपका आ जाएगा। आंसर आपको इस तरीके से बीस वाला जो है वो मिल जाएगा। समझ गए आप? सेम वैसे ही क्वेश्चन है जब इससे ऊपर आया था, साठ टोटल वर्क और जो आपका मोहन है उसका अकेले का एक दिन का वर्क है तीन यूनिट पर डे, तीन से काटेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। वही चीज़ इन्होंने बट्टे करके दिखाई है। अगला देखते हैं, पैंतीस छात्रों की एक कक्षा में चौबीस को क्रिकेट खेलना पसंद है, सोलह को फुटबॉल खेलना, साथ ही प्रत्येक छात्र दो में से कम से कम एक खेल खेलना पसंद करते हैं। कितने छात्र हैं जो क्रिकेट और फुटबॉल दोनों खेलना पसंद करते हैं? अब ये आपका यूनियन इंटरसेक्शन पर बेस्ड होता है। क्रिकेट पसंद करने वाले छात्रों की संख्या चौबीस दे रखी है, फुटबॉल पसंद करने वाले छात्रों की संख्या सोलह दे रखी है, कम से कम एक खेल पसंद करने वाले की छात्रों की संख्या पैंतीस हो जाएगी, क्योंकि प्रश्न में कह रहा था पैंतीस छात्र टोटल है ही एक कक्षा में, और प्रत्येक छात्र कह रहा है कम से कम एक खेल तो खेलता ही है, यानी टोटल छात्रों की संख्या पैंतीस हो जाएगी। और ये सी और एफ में कॉमन भी तो होगा, वो भी चीज़ आप कह सकते हैं। अब यहाँ पर क्रिकेट और फुटबॉल दोनों खेल पसंद करने वाले छात्र आपसे पूछे गए, क्रिकेट वाले भी और फुटबॉल वाले भी। आप क्या करेंगे, जो क्रिकेट खेलने वाले अभ्यर्थी हैं जो कि चौबीस हैं और जो फुटबॉल खेलने वाले अभ्यर्थी हैं जो कि सोलह हैं, अगर इन दोनों को जोड़ करके जो एक केवल खेल खेलते हैं उनमें से घटा दें तो हमें ये निकल के पता चल जाएगा कि क्रिकेट और फुटबॉल दोनों जो खेल पसंद करते हैं वो कितने आएंगे। तो ये आपका इस तरीके से पाँच आएगा। इसी चित्र को आप इस तरीके से बना करके भी चित्र को समझ सकते हैं कि अगर हम एक गोले में क्रिकेट को बना लेते हैं, एक गोले में फुटबॉल को बना लेते हैं। क्रिकेट खेलने वालों की संख्या आपको प्रश्न में यहाँ पर हमने दे रखी थी, कितनी थी, चौबीस थी, और फुटबॉल की सोलह थी। तो इसको हम चौबीस रख लेते हैं और इसको हम सोलह रख लेते हैं। इनमें से क्या है, एक चौबीस क्रिकेट खेलने वाला, सोलह फुटबॉल खेलने वाला है। और जो पैंतीस छात्र थे ये थे इन सभी में कॉमन थे, क्योंकि पैंतीस छात्र वो छात्र थे जो कम से कम एक खेल तो खेल ही रहे हैं, तो एक से एक, एक कम से कम एक खेलने वाले तो दोनों में कॉमन होंगे ना। तो जो पैंतीस हैं वो एक्चुअल में दोनों में कॉमन है। तो अगर जो दोनों में कॉमन है, हमें निकालना क्या था, हमें ये निकालना था कि जो केवल क्रिकेट फुटबॉल खेलें, ऐसा ना हो कि कोई एक खेल खेलें। तो जो दोनों में कॉमन था वो अगर हम इस चौबीस और सोलह को जोड़ के घटा दें तो हमें दोनों में जो, और ये पैंतीस सेंटर में ना लिखे, सबसे अच्छा कहिए कि जो एक ना एक खेल खेलते हैं, यहाँ से तो पाँच जो निकल कर आएगा वो निकल के आएगा ना, जो दोनों में कॉमन होगा, और जो पैंतीस होगा वो तीनों में कॉमन होगा, पैंतीस इसमें भी, पैंतीस इसमें भी, पैंतीस इसमें भी, इस तरीके से पाँच आएगा। अगला देखते हैं, एक चिड़ियाघर में खरगोश और कबूतर हैं, यदि उनके सिरों की गिनती की जाती है तो ये कुल सौ है, ठीक है। यदि उनके पैरों को गिना जाता है तो उनका योग दो सौ नब्बे है। ये SSC बैंक में बहुत क्वेश्चन आते थे। तो पूछा क्या गया है, चिड़ियाघर में उनके कुल कितने खरगोश हैं। इसको ट्रिक से भी करते हैं, एक्स वाई मान के भी करते हैं, यहाँ एक्स वाई से किया गया होगा तो एक्स वाई से दिखा देते हैं। चिड़ियाघर में खरगोश और कबूतर मान लेते हैं, खरगोश आपके एक्स हैं, कबूतर आपके वाई हैं। कह रहा है उनके सिरों की गिनती की जाती है तो ये सौ निकलते हैं। सिर आप जानते हैं कि चिड़ियाघर में खरगोश का भी एक सिर होता है तो एक्स हो गया, कबूतर का भी एक सिर होता है तो वाई हो गया, और इन दोनों का टोटल सौ दे रखा है तो हमने सौ लिख दिया। और कह रहा है अगर उनके पैरों की गिनती की जाती है तो उसका टोटल दो सौ नब्बे आता है। तो आपको पता है खरगोश के चार पैर होते हैं तो हमारा चार से गुणा हो जाएगा तो फोर एक्स हो जाएगा। और इसी प्रकार अगर बात करते हैं कबूतर की तो उसके दो पैर होते हैं इसलिए टू वाई हो जाएगा, और इन दोनों का अगर टोटल करेंगे तो वो दो सौ नब्बे आ जाएगा, ये उनके पैर हो जाएंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर फोर एक्स है, यहाँ पर टू वाई है, दो अगर कॉमन ले लेंगे तो दो सौ नब्बे से जाके काट सकते हैं, तो टू एक्स प्लस वाई की वैल्यू दो सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस आ जाएगी। तो एक समीकरण ये बन गया, एक समीकरण ये बन गया।
अब हम इन दोनों समीकरण को अगर सॉल्व करें तो क्या हमारी एक वैल्यू नहीं कट जाएगी? अगर हम एक में से समीकरण दो को घटा दें तो हमारा एक वैल्यू कट जाएगी, क्योंकि यहाँ पर y है वहाँ भी y है, तो इस तरीके से यहाँ x है, 2x है, ये माइनस का हो जाएगा, नीचे वाला प्लस था तो ये माइनस का हो जाएगा, 145 प्लस का था ये माइनस का हो जाएगा, चिन्ह बदल जाते हैं। अब यहाँ पर आपका जो y से y है ये कट जाएगा, y से जो है ये वाला y cut जाएगा, और यहाँ पर x है, ये माइनस का 2x है तो माइनस का x बचेगा, ये 100 है माइनस का 145 है तो ये माइनस का 45 बचेगा। तो इस तरीके से माइनस पैंतालीस माइनस एक्स की वैल्यू आ जाएगी, x की वैल्यू 45 हो जाएगी, वही आंसर हो जाएगा। इसी का ही फॉर्मूला भी होता है, इसके दो तीन फॉर्मूले होते हैं। वैसे यहाँ पर x का साधारण तरीका दे रखा है, अगर कठिन होता तो वो भी बता देते हैं। अगला देखते हैं। और ये देखा है मैंने बताया था ना कि जितने भी क्वेश्चन हैं, जैसे मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर 2022 BPSC कराती है, सारे क्वेश्चन हैं 2022 के, 50 तक जितने आप देखेंगे क्वेश्चन सब 2022 के कवर हो जाएंगे। वीडियो से जो भी जुड़ते जा रहे हैं, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करते रहिएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की गई 10,000 की धनराशि 6 वर्ष में डबल हो जाती है, तो 18 वर्ष के बाद की पूछी गई है राशि क्या होगी। 10,000 की धनराशि 6 वर्ष में कह रहा है डबल हो जाती है, तो P की वैल्यू क्या है, 10,000 है, मतलब मूलधन। अमाउंट क्या हो जाएगा, तो अमाउंट कह रहा है डबल हो जाता है। अमाउंट वो होता है जो एक कोई आपने जैसे बैंक में राशि जमा की जाके, वो कुछ कोई ब्याज दर रही होगी, उसके बाद आपको जाकर के मिलती है, यानी कोई धनराशि कुछ समय बाद उतना उतना ब्याज लग के हो जाती है, तो वही कह रहा है डबल हो जाती है, तो ये अमाउंट हो गया, जिसको हम कहते हैं हिंदी में मिश्र धन। उसके बाद यहाँ पर समय भी दिया गया है 6 वर्ष, तो हमने टी की वैल्यू 6 वर्ष रख दी। फॉर्मूला वही ए बराबर P one plus R upon hundred की पावर एन, या टी मतलब समय, तो यहाँ पर सारी वैल्यू रख दीजिए। अमाउंट ए दे ही रखा है, पी आपको 10,000 दे ही रखा है, 1 की वैल्यू ऐसे ही आर अब 100, और निकालना यही आ रही है कि 18 वर्षों के बाद वो राशि अच्छा निकालनी है। तो सबसे पहले तो आपको निकालना होगा कि वो कितनी दर पे हुई है, क्योंकि दर यहाँ पर नहीं दी गई है, आर रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं दिया गया है, तो आर की वैल्यू निकालेंगे। तो, तो एक काम ये भी आप कर सकते हैं, आर की वैल्यू ना निकालिए, आर की जगह आप one plus R upon hundred की वैल्यू की पावर 6 सहित निकाल लीजिए, क्योंकि आपको निकालना 18 वर्षों का ही है। तो आप अगर केवल यही वैल्यू निकाल लेंगे, 2 निकल के आया, आप ध्यान से समझिएगा, 1 प्लस अगर आप देखेंगे तो 10,000 से काटेंगे कितनी बार में जाएगा, 10,000 एक नम 10,000, और यहाँ पर 2 बार में जाएगा, यानी इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, 2 आ जाएगी जो यहाँ लिखी हुई है। अब आपसे पूछ रहा था 18 वर्षों बाद राशि क्या हो जाएगी ना, तो 10,000 था ही वैल्यू पी की, 1 प्लस आर अपॉन हंड्रेड की पावर 18 हो जाएगा, क्योंकि समय अब दे दिया है 18 वर्षों बाद, तो यहाँ हमने 18 लिख दिया। अब इस वाली वैल्यू को आपको ये वाली वैल्यू बनानी है, तो 18 अगर घातांक में है तो हम क्या 6 की पावर के रूप में नहीं ले सकते हैं, 6 गुणे 3 नहीं तोड़ सकते हैं बिल्कुल, यानी 6 तक की तो वैल्यू 2 दे ही रखी है, यानी कि 2 की घात 3 आपका बचेगा। यहाँ पर अगर हम 2 रख देंगे इतने की वैल्यू, मैं गोला बना देता हूँ।
देखिए इतने की वैल्यू जो है छः तक, यहाँ तक इतने की वैल्यू क्या है, दो दे रखी है, तो हम यहाँ पर अगर दो रख दें तो दो की घात तीन बचेगा। अब दस हजार गुणे दो की घात तीन अस्सी हजार आंसर आ जाएगा। तो ये अच्छा बहुत तरीका है, क्योंकि यहाँ पर आर निकालते तो और कैलकुलेशन लेंदी होती है। यही सारी चीजें आपको सीखनी होती है कि कैलकुलेशन कैसे सॉर्ट की जा सकती है। तो अस्सी हजार आंसर यहाँ से आ जाएगा। अगला देखते हैं कि दो संख्याएं इस प्रकार हैं कि उनके योग, अंतर और गुणनफल का रेशियो पाँच एक अट्ठारह दे रखा है, उनके वर्गों का अंतर क्या होगा। तो दो संख्याएं इस प्रकार हैं कि उनके योग, अंतर और गुणनफल का रेशियो दे रखा है पाँच एक अट्ठारह, तो उनका योग का अंतर का रेशियो पाँच है तो फाइव एक्स मान लीजिए, उनके अंतर का रेशियो एक है तो हमने एक्स मान लिया। एक और दो समीकरण से ए बी सी ए बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर एक और दो समीकरण को हम करें तो उससे टू ए बराबर सिक्स एक्स के आएगा, ए की वैल्यू थ्री एक्स आएगा और इसी प्रकार बी की वैल्यू टू एक्स आएगा। यहाँ देखिए बी की वैल्यू आ गई, यहाँ से देखिए ए की वैल्यू आ गई। अब तीसरी चीज क्या कह रहा था, उनका गुणनफल, योग, अंतर और गुणनफल भी कह रहा था, और गुणनफल अट्ठारह है। गुणनफल हम अट्ठारह लिखेंगे तो three x into two x बराबर अट्ठारह है। अब यहाँ पर गुणा करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स। और दूसरी चीज ध्यान देने वाली ये भी है कि यहाँ पर ए और बी की वैल्यू आपको ऑलरेडी दे भी रखी है, ये ए है और ये बी है, और ए और बी की वैल्यू है भी थ्री एक्स टू एक्स, तो यहाँ पर भी जो आप रख रहे हैं थ्री एक्स टू एक्स ही रख रहे हैं, जिसकी वैल्यू अट्ठारह एक्स के बराबर होगी। इस चीज को भी समझिएगा कि मतलब प्रश्न से भी अट्ठारह एक्स है वैल्यू और यहाँ से भी वैल्यू है। इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू यहाँ से तीन निकल के आ जाएगी। अब जो एक्स की वैल्यू तीन आई है वो अगर आप यहाँ पर रख दें तो यहाँ पर ए बराबर थ्री एक्स में अगर एक्स की वैल्यू रख दें यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, थ्री थ्री या नाइन, तो ए की वैल्यू यहाँ से नौ प्राप्त हो जाएगी। इसी प्रकार इसी एक्स की वैल्यू को अगर बी के पास रख देंगे तो यहाँ से टू एक्स है, यानी टू थ्री या सिक्स, यानी कि यहाँ से बी की वैल्यू भी आपको नौ छः प्राप्त हो गई, नौ और छः प्राप्त हो गई। अब इन दोनों में डिफरेंस पूछा गया था, डिफरेंस साथ ही उनके वर्गों का भी पूछा गया था। प्रश्न में ऊपर देख लीजिए क्या लिखा है, इनके वर्गों का अंतर। तो इनका वर्ग क्या हो जाएगा, इनका वर्ग नौ का स्क्वायर इक्यासी, छह का स्क्वायर छत्तीस, दोनों का घटा दीजिए पैंतालीस आंसर आ जाएगा, जो कि आपको सी वाले ऑप्शन में यहाँ पर दे रखा है। तो इस तरीके से ये आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं आपका क्वेश्चन। अगला कह रहा है यदि बहुपद x cube minus four x square minus three x plus अट्ठारह का एक गुणनखंड एक्स प्लस टू है तो इसके अन्य गुणनखंड क्या होंगे। एक्स प्लस टू का मतलब है कि अब वैल्यू यहाँ से रख भी सकते हैं, तो इन्होंने सीधे भाग ही दे दिया, ये भी काम कर सकते हैं कि एक गुणनखंड के रूप में कह रहा है, ठीक है। तो ये वाली जो वैल्यू है इसको अंदर रख दीजिए और एक्स प्लस टू को बाहर रख दीजिए। भाग विधि का जो तरीका होता है उससे आप इससे भाग देंगे तो यहाँ एक्स क्यूब दे रखा है, इसको ऐसे गुणा कीजिए कि एक्स क्यूब से ज़्यादा ना हो तो एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो एक्स क्यूब आ जाएगा। इस दो को भी एक्स स्क्वायर से गुणा करेंगे तो दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। नीचे वाले साइन बदल जाते हैं, ये एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट जाएगा। यहाँ फोर एक्स स्क्वायर में से टू एक्स स्क्वायर जो है वैल्यू आपकी है वो जुड़ जाएगी। क्यों? क्योंकि ये माइनस में तो ऑलरेडी थी वैल्यू ऊपर वाली, यहाँ पर भी साइन बदल गया तो ये भी अब माइनस टू एक्स स्क्वायर आ गया, तो माइनस माइनस जुड़ जाता है इसलिए माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाता है। ये वाला माइनस थ्री एक्स यहाँ पर उतार लेंगे, उसके बाद वापस से यहाँ से एक्स से ऐसे गुणा करेंगे कि सिक्स एक्स स्क्वायर आपका कट जाए, तो सिक्स एक्स से गुणा कर सकते हैं क्योंकि एक्स को एक्स से गुणा करने पर सिक्स एक्स स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा। और यहाँ पर जो वैल्यू निकल करके आएगी वो आपकी माइनस सिक्स स्क्वायर, फिर से साइन बदल जाएंगे तो ये वाली वैल्यू से ये वाली वैल्यू कट जाएगी। दो को छः से गुणा करेंगे बारह हो जाएगा और एक्स से गुणा करेंगे तो बारह एक्स हो जाएगा। यहाँ पर प्लस का हो जाएगा क्योंकि माइनस का साइन बदल जाते हैं, तो प्लस का बारह एक्स में थ्री एक्स घटाएंगे तो नाइन एक्स हो जाएगा। अच्छा, ऊपर अभी आया था एक्स, उसमें तो नहीं क्योंकि कंफ्यूज हो गया कि स्क्वायर क्यों नहीं किया गया। यहाँ पर अभी एक ऊपर वाले क्वेश्चन में हमने बताया था कि three x into two x है, तो इस चीज़ को समझिए, मैं डायरेक्ट लिख बता दिया था थ्री एक्स स्क्वायर होगा मतलब सिक्स एक्स स्क्वायर होगा। जो तीन एक्स है वैल्यू, रफ कर देते हैं, देखिए ये तीन दूनी छः और x को x से जब भी गुणा करते हैं तो एक्स स्क्वायर ही होता है। ये यहाँ पर x क्यों लिखा है, इसलिए लिखा है क्योंकि बराबर में अट्ठारह एक्स था ना, तो इस वाले x से ये वाला एक x cut जाएगा, तो इसलिए सिक्स एक्स की वैल्यू अट्ठारह बचेगी। इसमें ना कंफ्यूज होइएगा, बाद में छः तिया अट्ठारह आपका आ जाएगा। वापस लौटते हैं प्रश्न पे। अब यहाँ पर इसी प्रकार ये वाली वैल्यू सॉल्व करेंगे नाइन एक्स आ जाएगा। अब x को किससे गुणा करें कि नाइन एक्स आ जाए, तो x को नौ से गुणा कीजिए नाइन एक्स आ जाएगा, ये प्लस का ये माइनस का ये कट जाएगा। और दो को आप गुणा करेंगे नौ से तो नौ दूनी अट्ठारह आ जाएगा, तो अट्ठारह से अट्ठारह ये वैल्यू जीरो हो जाएगी, शेषफल जीरो बचेगा। तो ये वाला जो वैल्यू है ये आपकी निकल के आ जाएगी। बी वाले में देखिए इसका भी गुणनखंड के रूप में दे रखा है क्योंकि इसके अन्य गुणनखंड करके ही पूछा गया था, यानी x square minus six x plus nine जो प्राप्त हुआ है इसको फिर से आपको गुणनखंड निकालना पड़ेगा। तो गुणनखंड निकालने के लिए क्या तरीका होता है, ये वाली संख्या हम गुणनखंड सिक्स एक्स को उसी के अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं, तो minus three x minus three x minus minus plus होता है ना, तो इस तरीके से ब्रेक कर लेंगे। एक्स कॉमन आ जाएगा तो x minus three minus three common आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, एक बचेगा एक्स माइनस थ्री और एक बचेगा एक्स माइनस थ्री, दोनों जगह वही है तो यही x minus three x minus three आपका आंसर बी वाला जो है वो हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के इस तरीके से प्रश्न को कर सकते हैं। थोड़ा सा देखने में बड़ा लग रहा है पर ऐसा है नहीं, करेंगे तो हो जाएगा। अगला देखते हैं, दो की घात चार बराबर एक्स का लॉगरिथम रूप क्या होगा। लॉग का सीन क्या होता है, जैसे ए की पावर बी बराबर सी लिखा होता है, लॉग जब लेते हैं तो लॉग उसके बाद जो यहाँ पर वैल्यू होती है वो बेस में आ जाती है, बराबर के उधर जो होती है वो लॉग के साथ आ जाती है, और जो घातांक में होती है वो बराबर के उस तरफ हो जाती है। अगर इतना फॉर्मूला आपको याद है तो फिर आप आसानी से कर लेंगे। सेम इसी को भी वैसे लिख सकते हैं, दो की घात चार बराबर एक्स है तो लॉग और लॉग के बेस में क्या आएगी, जो यहाँ पर वैल्यू है तो बेस में दो आ जाएगी, और जो बराबर में है वो लॉग के साथ आ जाएगी, और जो घातांक में है वो बराबर के उधर चली जाएगी। आंसर आपका बी वाला यहाँ पर हो जाएगा।
पांच घड़ियां हैं, तीन, चार, पाँच, छः और सात सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। किसी समय उनके एक साथ बजने के कितनी देर बाद वे फिर से बजेंगी। जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है इन सभी का निकालना होता है एलसीएम। एलसीएम निकालने पर यह पता चल जाता है कि उतने पर्टिकुलर टाइम के बाद वो रिपीट होंगी। यहाँ पर देखिए एलसीएम निकाला भी गया है, एलसीएम ये निकाला गया है तीन, चार, पाँच, छः, सात का, और एलसीएम निकल करके आएगा 420 सेकेंड। इसी को अगर मिनट में बदलना है तो आपका 60 से डिवाइड कर दीजिए। मिनट में क्यों बदला है, क्योंकि ऑप्शन में सभी वैल्यू मिनट में ही दे रखी हैं। तो मिनट में बदलेंगे 7 मिनट आएगा और 7 मिनट आंसर हो जाएगा, यानी ये घड़ियां दोबारा जो है वो 7 मिनट के बाद जो है वो एक साथ फिर जो है वो बजेंगी। एलसीएम क्यों निकालते हैं, एलसीएम में वो वैल्यू निकल करके आ जाती है जो सभी में कॉमन है, इसलिए एलसीएम निकालते हैं ताकि ये पता चल जाए दोबारा कब बजेंगे। अगला, यदि x, x plus two, x plus six सभी अभाज्य संख्याएं हैं तो थ्री एक्स प्लस वन का मान जो है वो हो सकता है, ये चीज़ यहाँ पर पूछी गई है। अब यहाँ पर देखेंगे तो ये सभी अभाज्य संख्याएं हैं। अभाज्य का मतलब समझ रहे हैं, जो स्वयं से कटें, एक से कटें। उस कंडीशन में x की वैल्यू यहाँ पर, तो यहाँ पर हम ऐसी कोई वैल्यू माने जैसे इन्होंने सत्रह मान ली है, जिसका तीन गुना करने पर ऑप्शन के नज़दीक पहुंचे। जैसे दस के लिए अगर आप चेक करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, वो भी आपको ये भी कह रहे हैं ना अभाज्य संख्या माननी है, तो आप जो भी अभाज्य संख्या मानेंगे वो वैल्यू यहाँ पर भी आपकी आनी चाहिए। जैसे यहाँ x रखेंगे तो यहाँ पर दो अगर मान लेंगे तो दो प्लस दो चार, ये तो गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से इन्होंने सत्रह यहाँ पर मानी है, जिसमें x की वैल्यू सत्रह हो जाएगी, सत्रह प्लस दो आपका उन्नीस हो जाएगी अगला नंबर, और इसी प्रकार छः जोड़ने पर तेईस हो जाएगा। तो ये सत्रह उन्नीस तेईस निकल आ गया। यही सत्रह की वैल्यू थ्री एक्स में रखेंगे तो सत्रह तिया उनतालीस और उनतालीस नहीं सत्रह तिया इक्यावन और एक जोड़ेंगे तो बावन आपका आंसर यहाँ से आ जाएगा। अगला देखते हैं कि यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन है तो three A plus five B अनुपात सेवन ए प्लस ग्यारह बी। अरे इसमें कुछ नहीं करना है, ए बी की वैल्यू रख दीजिए यहाँ पे दोनों तरफ, यहाँ पे ए की वैल्यू दो है, तीन बी की वैल्यू तीन है, इधर रख दीजिए। वही देखिए यहाँ किया भी गया होगा, ए अनुपात बी में यहाँ पे कि ए बराबर टू एक्स, एक्स के फॉर्म में मान के अच्छा किया है, बी बराबर थ्री एक्स हो जाएगा, यहाँ पर three A plus five B हो जाएगा, ये three A plus five B और बटे में सेवन ए प्लस ग्यारह बी ये, और इसमें जब वैल्यू रखेंगे तो ए की जगह टू एक्स रखेंगे, फाइव बी की जगह फाइव इंटू थ्री एक्स रखेंगे, इसी प्रकार आगे भी सेवन इंटू टू एक्स रखेंगे, इलेवन इंटू थ्री एक्स रखेंगे, और यहाँ से वैल्यू निकल कर आएगी थ्री टू जा सिक्स एक्स, पाँच दिया पंद्रह एक्स, सात दूनी चौदह एक्स, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री एक्स, छः पंद्रह जोड़ेंगे इक्कीस एक्स, चौदह तैंतीस जोड़ेंगे सैंतालीस एक्स, और इसमें एक्स एक्स कट जाएगा तो इक्कीस बटे सैंतालीस आएगा, जो कि आपको डी वाले ऑप्शन में दे रखा है। तो कुछ करना नहीं था, वैल्यू रखनी थी। अगला देखते हैं उनचास नंबर प्रश्न कि यदि दो संख्याओं का अंतर उन दोनों में से, और ये भी एक चीज है कि ये जो बुक है ना एक्चुअल में ये है बिहार शिक्षक भर्ती की, तो इसमें जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो जिस जिस टॉपिक से संबंधित हैं, जैसे जैसे आए हैं थोड़े से उसी पर बेस्ड क्वेश्चन आप अलग से भी प्रैक्टिस कर लीजिएगा अपने आप खुद से भी। तो यदि दो संख्याओं का अंतर उन दोनों में से बड़ी संख्या के 25% के बराबर है, और यदि आपसे कह रहा है कि छोटी संख्या 30 है तो बड़ी संख्या क्या होगी। दो संख्याओं का अंतर कह रहा है, मान लेते हैं बड़ी संख्या x है, छोटी संख्या 30 हो जाएगी। दो संख्याओं का अंतर उनमें से बड़ी संख्या के 25% के बराबर है। हमने छोटी संख्या 30 इसलिए मानी क्योंकि प्रश्न में दे रखी है छोटी संख्या 30 है, तो बड़ी संख्या ही निकालनी है इसलिए बड़ी संख्या x मान ली। दोनों का जो अंतर है वो कह रहा था उसी संख्या के 25% के बराबर है, तो संख्या हमने x मानी थी और इसका 25% यानी 25/100, यही तो कह रहा था कि दो संख्याओं का अंतर उन दोनों में से जो बड़ी संख्या है, बड़ी संख्या x है, उसके 25% के बराबर है, यानी x के 25% के बराबर है दोनों का अंतर। अब यहाँ से x निकाल सकते हैं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। यहाँ पर x minus तीस है, यहाँ पर देखिए जो 100 दे रखा है, आप 4 से काट सकते हैं, इसको हम काट के दिखा देते हैं क्योंकि इन्होंने काटा नहीं है। पच्चीस इकन्नम पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, ये वाला चार इधर जाके मल्टीप्लाइड होगा तो हो जाएगा फोर एक्स जो यहाँ लिखा हुआ है। चार को तीन से गुणा करेंगे, चार तीन बारह, यानी एक सौ बीस एक्स हो जाएगा। फोर एक्स माइनस एक सौ बीस बराबर एक्स के हो जाएगा। ये वाला एक्स जो है यहाँ फोर एक्स है तो उधर जाएगा तो कितना बचेगा, थ्री एक्स हो जाएगा। इस वाले एक्स को आप उधर ले जाइए, एक सौ बीस को उधर ले जाइए तो थ्री एक्स बचेगा। थ्री एक्स की वैल्यू कितने के बराबर होगी आपकी, हो जाएगी एक सौ बीस के। अब x की वैल्यू निकालेंगे तो एक सौ बीस बटे तीन, तीन से काट लीजिए, तीन चौक बारह, जीरो चालीस आंसर आपका आ जाएगा, जो कि बड़ी संख्या आपकी चालीस आ जाएगी। पहला वाला ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। अगला देखते हैं, पचास क्वेश्चन हमने कहा था, देखिए ये भी 2022 का है और अगला 50 क्वेश्चन भी आपका 2022 का ही है, पर इक्यावन क्वेश्चन जो है यहाँ पर ये आप देखेंगे तो 2021 का है। तो हमने आपसे क्या कहा था, हम 2022 के जितने क्वेश्चन है वो एक साथ कराए दे रहे हैं, बाकी फिर हम और भी आगे आपको कराएंगे क्वेश्चन जिसमें हम आगे के क्वेश्चन भी कराएंगे। तो दो संख्याएं, ये लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का कि दो संख्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है, उनका लासा चौवन है और इन दोनों संख्याओं का योग क्या होगा। तो आपको पता है वही एक संख्या कि अगर टू एक्स है और दूसरी थ्री एक्स है और इनका लासा फिफ्टी फोर आपको दे रखा है, यानी कि आपका जो इन दोनों संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक होगा टू एक्स और थ्री एक्स का, वो सिक्स एक्स हो जाएगा। इसकी वैल्यू फिफ्टी फोर के बराबर ऑलरेडी दे रखी है, कह रहा है ना कि उनका लासा फिफ्टी फोर है। यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, नौ आ जाएगी, छः से काट देंगे तो। बाद में ये भी कह रहा है कि दोनों संख्याओं का टोटल भी बताइए, तो दोनों संख्या है कौन, टू एक्स और थ्री एक्स, तो दोनों का टोटल क्या होगा, फाइव एक्स होगा। अब यहाँ पर एक्स की वैल्यू आप नौ जो ऊपर निकालें वो रख दीजिए, फाइव नाइन जो फोर्टी फाइव आपका आंसर जो है वो आ जाएगा। ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, ध्यान रखिएगा। पचास क्वेश्चन हमारे हो गए कंप्लीट, पर वीडियो को समाप्त करने से पहले एक क्वेश्चन हम आपसे भी पूछेंगे। तो ये प्रश्न आपके लिए है जिसको सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि ये प्रश्न हम इसलिए पूछ रहे हैं, सेम इसी टाइप का क्वेश्चन हमने ऊपर कराया था। दो सौ और छह सौ के बीच कितनी संख्याएं चार, पाँच और छह से विभाजित होंगी, चार, पाँच, छः या आठ, सेम इसी पर क्वेश्चन था बेस्ड, बस संख्याएं बदली हुई थी। तो सॉल्व कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा, वीडियो के मेन कमेंट बताइएगा। इसके अलावा वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। टेलीग्राम से चैनल से नहीं जुड़े हो तो सभी अपडेट पाते रहने के लिए Balaji Study Adda सर्च करके भी जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, और इसके अलावा लिंक भी आपको मिल जाएगी। कमेंट में जाएंगे तो सभी प्लेलिस्ट की लिंक भी मिल जाएगी। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, जय हिंद।